त्यागी जी, इनका दावा यह है कि आप एक माहौल बनाना चाहते हैं और इसीलिए एक एक करके ऐसे मसले सामने लेकर आ रहे हैं आप लोग।
देखिए, वो एक कहावत है ना कि न सूत न कपास और जुलाहों में लट्ठम लट्ठा। ये हुआ जरूर था 1968 में, बट आप यकीन मानिए इस जमीन पर, इस जगह पर कोई दावा ही नहीं है मुस्लिम पक्ष का। ऐतिहासिक तौर पर जाते हैं, मुझे लगता है कि मुझे अपने बारे में अगर कुछ जानना है तो इतिहास में जाने की जरूरत है। अगर 1670 में मंदिर तोड़ा गया, उसके बाद 100 साल बाद मराठे आए, उन्होंने युद्ध लड़ा, लड़ने के बाद गोवर्धन में लड़ाई हुई, वो जीते, उन्होंने मंदिर को फिर से बनवाया, छोड़ दीजिए उसको। उसके बाद इस देश में अंग्रेज आए, अंग्रेज जब आए तो क्या हुआ कि वो जो मथुरा की जो पूरी जमीन है वो नजूल में चली गई थी। नजूल का मतलब होता है जिसका टाइटल कहीं क्लियर नहीं होता, और उसके बाद वो जमीन सरकार के कंट्रोल में आ गई थी। उसके बाद वहीं के एक राजा जब 1815 में उस जमीन की बोली लगी तो उन्होंने सबसे ज्यादा बोली लगाकर पटनीमल ने वो जमीन खरीद ली। वो जमीन खरीदने के बाद अब सुनिए, उसके बाद उनके जो आ, मतलब उनकी जो आगे पीढ़ियां चली, वहां पर एक नरसिंह हुआ करते थे, उनके उनके नाम ट्रांसफर हुई। फिर उन नरसिंह जी ने वो जमीन अगर मैं बात करूं तो आगे दी, आगे वो गई किस पर, आ, राय किशन दास पर और राय आनंद दास पर, तेरह तेरह पॉइंट थ्री सेवन एकड़। उसके बाद मदन मोहन मालवीय, गणेश दत्त, बिकेन लाला आत्रे, उनको गई। उसके बाद जुगल किशोर बिरला जी ने वो जमीन खरीदी, और जुगल किशोर बिरला जी ने जमीन खरीदने के बाद एक ट्रस्ट बनाया, ट्रस्ट के नाम श्री भगवान श्री कृष्ण के नाम वो जमीन कर दी गई।
किस ईयर में?
अब यहां तक है 1946, अब सुनिए ना प्लीज, हाँ।
किस ईयर में
उस टाइटल में 1946 में भी मुस्लिम पक्ष नाराज था इस बात से, जब इसके टाइटल्स चेंज हो रहे थे तो वो कोर्ट में गए थे, कोर्ट ने इनकी एक बात नहीं मानी और वो एज इट इज चलता रहा। उसके बाद क्या हुआ कि वो आ, उसमें अप्रॉक्स 1957 तक उसमें जो है पूरी जमीन पर मंदिर बनाना था, लेकिन किसी वजह से नहीं बना पाए, तो वो ट्रस्ट जो है निष्क्रिय हुआ। फिर वो दूसरा ट्रस्ट बना जिससे अभी जिसकी बात अभी विष्णु जी कर रहे थे, और वहां से सारी चीजें बनी। आकर जो है अंत में फैसला हो गया, या फिर यूं कहिए आपस में समझौता हो गया। समझौता किस बात का? अरे जमीन हिंदू पक्ष की, जमीन भगवान श्री कृष्ण की, जगह भगवान श्री कृष्ण की, खरीदा राजा ने, टाइटल हमारे, पेपर हमारे, और जमीन इनकी। कमाल हो गया। काय बात का समझौता भाई? समझौता नहीं है, आप हैं ही नहीं कहीं पिक्चर में।
देश कब आजाद हुआ?
अब सुनिए, अब दस सेकंड और रुक जाइए, नहीं नहीं प्लीज, अब इनको रोकेंगे प्लीज, दस मिनट मुझे बीच में नहीं बोलना है।
देश आजाद कब हुआ? नहीं नहीं, देश कब आजाद हुआ? सैतालीस में आजाद हुआ ना।
अरे भाई मुझे बीच में नहीं बोलना, आप इनको प्लीज बोलेंगे, आप इनको मुझे बीच में नहीं
भारत की ज्योग्राफिकल कंडीशन ऐसी थी सैतालीस से पैंतालीस में, छियालीस
अच्छा जवाब जी
बोलना, thank you.
में, अड़तालीस में।
मैं दूसरी बात, आप मुझे एक
रुक जाइए, एक मिनट, एक सेकंड।
गजब बात है,
चीज बताइए, मेरा मेरा मकान है, मेरे मकान में जव्वाद आकर कब्जा करके बैठ गए, कब्जा करके बैठ गए, कहते लड़ने लगे अपने जम से, प्रेशर से, सरकारों का माहौल था, कहने लगे कि नहीं मुझे इसमें हिस्सा चाहिए। मैंने आखिर में आके, क्योंकि मैं कमजोर था, समझौता किसी वजह से जो भी हुआ उसमें नहीं जाते, वहां पर समझौता करके बैठ गए।
हम्म
है?
भाई अगर मैं मजबूत बनूंगा तो मैं तो अपने पेपर्स लेके कानून के तहत जाऊंगा ना अदालत में।
ऐसे हो गया समझौता, हवा में हुआ था क्या?
आज हम अदालत में, और दस सेकंड अंत में और दे दीजिए।
ठीक, अच्छा चलिए इसके कानूनी पहलू क्या, मैं आ रही हूँ जवाब जी आपके पास भी आ रही हूँ, आपको जवाब दूंगी।
और एक और चीज है इसमें, मैं एक और चीज कहना चाहता हूं, जो राम को लाए थे वही घनश्याम को भी लाएंगे, चिंता मत कीजिए।
मुझे एक और तस्वीर दिखानी है। अच्छा चलिए ठीक है, मैं एक और तस्वीर दिखा देती हूँ।
हाँ, ये राजनीति करेंगे, ये राजनीति करेंगे,
ये राजनीति देखिए, इसी राजनीति को लेकर इनका सवाल
राजनीति
ये ये
था।
कैसे है भाई?
आप एक मिनट रुक जाइए।
राजनीति कर, मैं मैं कह रहा हूं आपसे, पिछले दो साल से कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी मंदिर और मस्जिद की राजनीति करेगी।
अरे भगवान श्री कृष्ण की बात करना राजनीति है, कमाल बात है। आप भी करिए, आप भी लीजिए अपना नाम, हम कहां मना कर रहे हैं।
2024 तक मंदिर और मस्जिद की राजनीति भारतीय जनता पार्टी करेगी, और वो तो खुला कह रहे हैं भाई
अरे प्लीज भाई, ये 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 कोई औरंगजेब के रिश्तेदार हैं आप
अच्छा
करेंगे।
क्या?
अब एक मिनट रुक जाइए, अब एक मिनट
कमाल बात हो गई।
कर,
रुक जाइए, मुझे।